हेलो दोस्तों, वेलकम टू हेल्दी वाइट्स सर्दियों के मौसम में डेंडरफ एक आम समस्या है जादातर लोग इस परिशानी से जूसते हैं लोग तरह तरह के एंटी डेंडरफ शेंपू इस्तमाल करते हैं लेकिन जादतर इससे कोई लाफ नहीं होता है इसलिए आज हमारी वीडियो में हम आपको बताएंगे तीन ऐसे घरिरुन उसके जो आसान भी है और असरदार भी तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो डेंडरफ से निजात पाने के लिए आप एलोवेरा का इस्तमाल कर सकते हैं एलोवेरा पौशिदिय गुड़ों से भरकूर होता है ये एंटी बैक्टेरियल और एंटी फंगल होता है जिसकी वज़े से आप डेंडरफ की समस्या से निजात पा सकते हैं तो चलिए अब हम आपको बताएंगे के ऐसे डेंडरफ को भगाने के लिए आप एलोवेरा का इस्तमाल कर सकते हैं डेंडरफ की समस्या को दूर करने के लिए एक बावल में एलोवेरा जेल, लीबू कर रस, रोजमेरी ओयल डाले और इसे अच्छे से मिक्स कर लें आप इस मिश्यर को स्केल्प और बालों की लेंध में लगाएं, लगाने के एक घंटे बाद बालों को वाश कर लें डेंडरफ को भगाने का तूसरा उपाय है नीम, नीम भी एंटि-फंगल और एंटि-बैक्टेरियल होता है जो रूसी को भगाने में आप कि बेहपसायता कर सकता है, तो चलिए अब हम आपको बताते हैं कि आप नीम का इस्तमाल कैसे कर सकते हैं डेंडरफ से निजात पाने के लिए नीम का इस्तमाल कुछ इस तरह करें, एक बाउल में नीम की पत्तियों का पेस्ट और नीम के रस को अच्छी तरह से मिक्स कर लें, अब इस पेस्ट को अच्छी तरह से बालों में लगाए, आप इस स्केल्प के साथ-साथ बालों की ले कर सकते हैं चलिए अब हम आपको बताएंगे कि लहसुन और नारियल का कैसे इस्तमाल करें ताकि आप रेंटरफ से निजात पसे लिए लहसुन और नारियल का तेल कुछ इस तरह से इस्तमाल करें लहसुन को सबसे पहले छील ले और रात भर के लिए नारियल के तेल में भीको पर रहने दें इसके बाद आप शैम्पू कर सकते हैं इसे तीन ऐसे उपाएं जिससे आप टेंडर से निजात पा सकते हैं अगर आपको वीडियो पसंद आया तो लाइक करें साथी हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें साथी हमें कमेंट बोक्स में बताएं कि आपको इस अबोक्स मेंगर निए यिखजाओी हमें बताएं करें साथी हमें हमें साथी हमें।